Shri Mahalakshmi नमः। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, क्या मांस खाना पाप है? इसके बारे में आज हम आपको इस वीडियो में विस्तार से जानकारी देंगे। हिंदू धर्म में मांस खाना मना है या नहीं, इस संबंध में कई लोगों के मन में भ्रम है। शाकाहारी भोजन को हिंदू धर्म में उत्तम माना गया है। मांस खाने को लेकर के कोई सख्त अनुदेश नहीं दिया गया। आओ इसके बारे में आज हम जानते हैं। वेद हिंदू धर्म के धर्म ग्रंथ हैं। वेदों का सार उपनिषद और साथ ही महापुराणों के हिसाब से धर्म के अनुसार हर चीज़ का ध्यान रखा जाता है। यहाँ तीनों का मत जानेंगे। वेदों में मांस खाने के संबंध में स्पष्ट मना किया गया है। वेदों में पशु हत्या पाप मानी गई है। जो कुछ भी वेदों में लिखा है, अगर उसके हिसाब से चलते हैं तो यह धर्म के अनुकूल रहेगा, यानी मांस खाना पाप होता है। जो मनुष्य नर, अश्व अथवा किसी अन्य पशु का मांस सेवन कर उसको अपने शरीर का भाग बनाता है, गौ की हत्या कर अन्य जनों को दूध आदि से वंचित रखता है। अग्नि स्वरूप राजा, अगर वह दुष्ट व्यक्ति किसी और प्रकार से ना सुने तो आप उसका मस्तक शरीर से अलग कर सकते हैं। यह शास्त्रों में नियम बना गया है कि जो व्यक्ति मांसाहार के लिए पशुओं का अहिंसा हत्या करते हैं, पशुओं का मांस सेवन करते हैं, उनका आप सिर कलम कर सकते हैं या फांसी की सज़ा दे सकते हैं। गीता के अनुसार गीता में मांस खाने या नहीं खाने के उल्लेख के बजाय अन्न को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है, सत्व, रज और तम। गीता के अनुसार अन्न से ही मन और विचार बनते हैं। जो मनुष्य सात्विक भोजन ग्रहण करता है उसकी सोच भी सात्विक होगी। अतः सात्विकता के लिए सात्विक भोजन, राजसिकता के लिए राजसिक भोजन और तामसिक कार्यों के लिए तामसिक भोजन बनाया होता है। यदि कोई व्यक्ति सात्विक व्यक्ति है, वह सात्विक भोजन करता है तो मन में भी सात्विक विचार आते हैं। उसी प्रकार जो व्यक्ति मांसाहार खाता है तो उसके मन में भी अनेक प्रकार के तामसिक, अनेक प्रकार के वह तामसिक कर्म करना शुरू हो जाता है और विचार भी उसके तामसिक रहते हैं। मांस दो प्रकार के होते हैं, राजसिक और तामसिक। उसको पकाने के तरीके से भी उसकी श्रेणी तय होती है। संतों, ब्राह्मणों, धर्म की कार्य में कार्यरत लोगों को सात्विक भोजन करना चाहिए, लेकिन युद्ध, कीड़ा और भयंकर कर्म हेतु लोगों को राजसिक भोजन करना चाहिए। हालांकि तामसिक भोजन कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह भोजन राक्षस, पिशाच और असुरों का भोजन माना जाता है। तामसिक भोजन में अच्छे से नहीं धोया गया मांस, बासी भोजन, खराब भोजन, बहुत तीखा और मसालेदार आदि भोजन शामिल होते हैं।
यजुर्वेदीय श्रोतानुसार रोपचार में शरीर की पुष्टि हेतु कभी कभी मांसाहार करना जरूरी होता है। श्रुतता संहिता अनुसार मांस, लहसुन और प्याज औषधीय हैं। औषधि किसी बीमारी के इलाज हेतु होती है, उसके जिह्वा के स्वाद के लिए नहीं। अगर जो चीज़ बीमारी के लिए दी जा रही हो तो उसके लिए कोई दोष नहीं होता है, लेकिन अगर स्वाद के लिए खाया जाए तो वह पाप होता है। आज भी मछली का तेल, सांप के जहर से अनेकों औषधियों का निर्माण होता है। इसी तरह बकरे की हड्डी से रस और खरगोश के खून का भी औषधीय उपयोग होता है। उनके उचित सेवन से रोग नष्ट होते हैं। इस तरह देखा गया है किसी विशेष रोग में कुछ पशुओं के मांस, हड्डी व अन्य अंगों का प्रयोग भी किया जाता है, लेकिन वह रोग निवारण के लिए होता है। देवताओं को प्रसन्न करने के लिए बलि का प्रयोग किया जाता था। बलि प्रथा के अंतर्गत बरगा, इसमें जो है बकरा, मुर्गा और भैंस की बलि दी जाती थी, लेकिन वह सभी भगवान ने बंद करा दी, उनकी जगह पर फल चढ़ाने लग गई। दरअसल बलि प्रथा हिंदू धर्म के एक प्रथा थी जो इस समय बंद करा दी गई थी और भगवान ने तथा महाकाल ने अनेकों ऐसे नियम बनाए कि उसकी जगह पर आप पुष्प चढ़ा सकते हैं। तो मांसाहार तामसिक भोजन होता है, इसलिए इससे जितनी दूर बना के रखें उतना अच्छा है। लेकिन औषधीय के लिए जो प्रयोग किया जाए उसमें दोष नहीं होता है, लेकिन जो अपने मतलब के लिए मांसाहार करते हैं वह पाप के भागी होते हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ।